कोरोना संक्रमण में कई मरीजों को oxygen की जरूरत पड़ रही है। एक स्थान से दूसरे स्थान तक oxygen पहुंचाने के लिए cryogenic tanker का इस्तेमाल किया जाता है। हाल के दिनों में इन टैंकरों की कमी की बात सामने आई है। आइए जानते हैं cryogenic tanker क्या होता है और oxygen की आपूर्ति के लिए इसे क्यों अहम माना जाता है। क्रायोजेनिकटैंकर liquidoxygen को बाहर की गर्मी से बचाता है। cryogenic tanker में ऐसी गैसों का परिवहन किया जाता है जिन गैसों के लिए बेहद कम तापमान या माइनस तापमान की ज़रूरत होती है। जैसे इन गैसों में liquid oxygen, liquid hydrogen, liquid nitrogen, helium आदि शामिल हैं। oxygen को टैंकर में बहुत कम तापमान यानी माइनस डिग्री पर रखा जाता है। अब जानते हैं liquidoxygen को गैस के रूप में कैसे बदला जाता है। liquidoxygen को गैस के रूप में बदलने के लिए एवोपरेशन की टेक्निक अपनाई जाती है। इसके लिए oxygen प्लांट में उपकरण होते हैं। जैसे ही तापमान बढ़ने लगता है liquidoxygen गैस के रूप में बदलने लगती है। फिर इस गैस को सिलेंडर में भरने के लिए प्रेशर तकनीक अपनाई जाती है। छोटे सिलेंडर में कम दबाव पड़ता है, लेकिन बड़े सिलेंडर में अधिक दबाव से गैस भरी जाती है। अब जानते हैं oxygen को मापने का तरीका क्या है। liquidoxygen को लीटर में मापा जाता है, लेकिन जब ये गैस के रूप में आती है तो cubic metre में इसकी गणना की जाती है। जैसे एक ton oxygen में सात हज़ार नौ सौ पैंतालीस litre या कहें सात हज़ार नौ सौ पैंतालीस क्यू cubic metre oxygen होती है।